जय हिंद दोस्तों, Rojgar With Ankit का ये जो सामान्य ज्ञान का बुक है, इस बुक में साइंस विज्ञान के प्रश्नों को टॉपिक वाइज एमसीक्यूज में कवर किया गया है। तो साथियों, आज से हम लोग इसी बुक से साइंस विज्ञान के प्रश्नों का Practice Set कवर करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा विज्ञान और मापन। इस टॉपिक से आज हम लोग 60 प्लस एमसीक्यूज को कवर करेंगे। तो अगर आप Bihar SSC, Bihar daroga, Bihar Police या फिर अन्य किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो सेशन आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, इसलिए आप सभी पूरा सेशन को ध्यानपूर्वक देखें। तो चलिए फटाफट से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। तो साथियों, पहला क्वेश्चन है, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की इकाई क्या है? सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए और यहाँ पर देख सकते हैं ये क्वेश्चन यूपीएसआई 2017 में पूछा गया था। यानी कि दोस्तों, इस टॉपिक से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी प्रश्नों को कवर किया गया है और साथ में उन प्रश्नों को कब और किस एग्जाम में पूछा गया है आपको यहाँ पर साइड में देखने को मिलता है। तो चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की जो इकाई है, याद रखिएगा, टेस्ला है। तो बी ऑप्शन जो ही बच्चे बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, टेस्ला है। आगे देखिए, एक प्रकाश वर्ष क्या मापता है? चलिए बिल्कुल सोच समझकर आंसर करना है और प्रत्येक स्टूडेंट को नीचे लाइव चैट में अपना अपना आंसर देना है, जिससे आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन भी हो सके। तो साथियों, एक प्रकाश वर्ष जो है ये दूरी को मापता है, याद रखिएगा, सिंपल क्वेश्चन है। आगे देखिए, वर्षा को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है जिसमें वर्षा के पानी को इकट्ठा करने के लिए शीर्ष पर एक फनल के साथ मापने वाला सिलेंडर होता है? तो आप सभी जानते हैं कि वर्षा को मापने के लिए जो उपकरण होता है यह है रेन गेज। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है, रेन गेज। आगे देखिए, निम्नलिखित में से आवेग का मात्रक कौन सा है? चलिए फटाफट से आंसर कीजिए, आवेग का मात्रक कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर चौथे प्रश्न का सही जवाब है, याद रखिएगा क्या हो जाएगा, तो डी ऑप्शन न्यूटन सेकेंड। ये क्या है? तो आवेग का मात्रक है। आगे देखिए, प्रतिरोध का एसआई इकाई क्या है? बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन है, पूरा सेशन को ध्यान से देखना है। आज आपका विज्ञान और मापन ये जो टॉपिक है पूरा कंप्लीट होगा। तो प्रतिरोध की जो एसआई इकाई है बहुत ही सिंपल है, ओम होता है। शक्ति की भौतिक मात्रा का विमीय सूत्र क्या है? यह प्रश्न यूपी कांस्टेबल 2019 में पूछा गया था।
तो सिंपल क्वेश्चन है, शक्ति की भौतिक मात्रा का जो विमीय सूत्र होता है ये होता है M one L two T minus three. यहाँ पर बी ऑप्शन अगर आपने दिया है तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे देखिए, ऊर्जा का एसआई मात्रक निम्न में से कौन सा है? ये क्वेश्चन दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2020 में पूछा गया था। तो साथियों ऊर्जा का जो एसआई मात्रक है ये होता है जूल। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है, जूल होता है। न्यूटन किसका है? तो ये बल का एसआई मात्रक है न्यूटन। आगे देखिए, तापमान का एसआई मात्रक निम्नलिखित में से कौन सा है? और साथियों जितने भी नए अभ्यर्थी जो कि चैनल पर पहली बार आए हैं, आप लोग CLASS TIMING को नोट कर लीजिए। ये क्लास आपको डेली दोपहर तीन बजे लाइव चैट के साथ दिया जाता है, तो आप लोग डेली क्लास को अटेंड करें। तो तापमान का एसआई मात्रक क्या होता है? तो ये होता है केल्विन। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, केल्विन। देखिए डिग्री सेल्सियस, डिग्री फ़ारेनहाइट ये भी क्या है, तापमान का मात्रक है, लेकिन एसआई मात्रक पूछे तो ये हो जाएगा केल्विन। आगे देखिए, प्रतिबल की एसआई यूनिट निम्नलिखित में से कौन सी है? तो साथियों प्रतिबल की एसआई यूनिट जो है याद रखिएगा ये पास्कल है। तो यहाँ पर 10 का आंसर क्या हो जाएगा, पास्कल। जूल किसका होता है? तो कार्य का होता है। वाट शक्ति का होता है। वोल्ट किसका होता है? आप लोग कमेंट करके बताइए वोल्ट किसका मात्रक है। निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है? तो सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए। देखिए विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है, बिल्कुल सही है। प्रदीप्ति तीव्रता का एसआई मात्रक एम्पियर होता है, ये गलत है। राशि का एसआई मात्रक एम्पियर, ये भी गलत है। तापमान का एसआई मात्रक एम्पियर, क्योंकि एम्पियर जो है ये विद्युत धारा का होता है। तो पहला ऑप्शन ही आपका सही है। आगे देखिए, कैंडेला निम्नलिखित में से किस आधार राशि की एसआई इकाई है? तो यहाँ पर 12 का आंसर क्या हो जाएगा, प्रदीप्ति तीव्रता, याद रखिएगा। सॉरी दीप्त तीव्रता का एसआई यूनिट क्या है? तो कैंडेला, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। घन मीटर किसका एसआई मात्रक है? तो साथियों घन मीटर जो है याद रखिएगा ये आयतन का एसआई मात्रक है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। बल का क्या होता है? न्यूटन होता है। धारा की इकाई निम्न होती है।
तो धारा की इकाई क्या है? तो सिंपल क्वेश्चन है, एम्पियर। यहाँ पर पहला ऑप्शन सही है। कुलॉम किसका होता है? तो आवेश का मात्रक होता है कुलॉम। वाट शक्ति का होता है। आगे देखिए, आरोही क्रम में समय की सही इकाइयों का चयन कीजिए। तो आरोही क्रम में कौन सा हो जाएगा? तो आरोही क्रम का मतलब होता है बढ़ते क्रम। तो ये हो जाएगा सेकंड, मिनट, घंटा, दिन, महीना, फिर वर्ष। आगे देखिए, एक तारा पृथ्वी से 12 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। इस तारे से पृथ्वी तक आने में प्रकाश को कितना समय लगेगा? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है 12 वर्ष। याद रखिएगा कितना लगेगा, 12 वर्ष। किलोवाट घंटा निम्न की इकाई है। तो साथियों किलोवाट घंटा आप सभी जानते हैं, हमने आपको Practice Set में भी बताया था। विद्युत ऊर्जा का क्या है, इकाई है किलोवाट घंटा। आगे देखिए, विद्युत विभवांतर की एसआई इकाई क्या है? ये क्वेश्चन देख सकते हैं, बिहार एसआई 2019 में पूछा गया था। तो विद्युत विभवांतर की जो एसआई इकाई है याद रखिएगा वोल्ट है। यहाँ पर डी ऑप्शन सही है, वोल्ट है। एम्पियर विद्युत धारा का होता है। निम्नलिखित में से कौन सी ऊष्मा की इकाई नहीं है? यह क्वेश्चन बिहार एसआई 2019 में पूछा गया था। तो ऊष्मा की इकाई कौन सी नहीं है? तो देखिए कैलोरी, जूल, बीटीयू ये सभी ऊष्मा की इकाई है, जबकि फोन जो है ये ऊष्मा की इकाई नहीं है। आगे देखिए, एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है। ये क्वेश्चन बिहार एसआई मेंस 2018 में पूछा गया था। तो साथियों एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है, तो याद कर लीजिए नौ दशमलव चार छः गुना दस पर पावर बारह किलोमीटर के बराबर होता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। और साथियों जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से आप सभी सेशन को लाइक करें। कौन सी भौतिक मात्रा जड़त्व का मापन है? तो यहाँ पर 21 का सही जवाब क्या होगा? द्रव्यमान। याद रखिएगा कौन सी भौतिक मात्रा जड़त्व का मापन है? तो द्रव्यमान है। निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक राशि व्यंजक, चाप या त्रिज्या के लिए है? तो 22 का आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका समतल कोण। और साथियों अगर आप में से कोई बिहार पुलिस की तैयारी करते हैं तो हमने आपके लिए ये वन लाइनर क्वेश्चन बैंक को तैयार किया है, जिसमें 2010 से लेकर 2022 तक में सीएसबीसी द्वारा जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को हमने वन लाइनर फॉर्म में टाइप किया है। इसमें आपको 2000 प्लस क्वेश्चन देखने को मिल जाता है एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में, और साथ ही हमने इसमें 500 प्लस एक्स्ट्रा प्रश्नों को भी शामिल किया है। तो ये मास्टर पीडीएफ आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस पीडीएफ से आप लोग कम समय में संपूर्ण प्रीवियस ईयर पेपर का रिवीजन कर सकते हैं। तो जाइए फटाफट से आप लोग प्ले स्टोर पर और वहां पर जाकर Success World MCQ का जो एप्लीकेशन है उसको Download कर लीजिए, क्योंकि ये मास्टर पीडीएफ आपको वहीं पर मिलेगा। चलिए आगे देखिए, त्वरण के एसआई मात्रक में सेकंड का घातांक क्या होता है? तो देखिए त्वरण का एसआई मात्रक क्या होता है, तो ये होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये मीटर और सेकंड को जब ऊपर करेंगे तो हो जाएगा एस पर पावर माइनस दो। तो इसमें सेकंड का पूछा गया है तो इसका घातांक माइनस दो होता है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किसे गॉस नामक इकाई में मापा जाता है? तो यहाँ पर 24 का आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही आंसर दिए हैं चुंबकीय प्रेरण। याद रखिएगा चुंबकीय प्रेरण को गॉस नामक इकाई में मापा जाता है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किसे गॉस नामक इकाई में मापा जाता है? तो ये हो जाएगा चुंबकीय प्रेरण। राशि के मापन और उसकी इकाई का कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो केल्विन तापमान ये है सही, पास्कल दाब यानी दाब का पास्कल होता है ये भी सही है, द्रव्यमान का किलोग्राम ये भी सही है। यहाँ पे देखिए वजन का घन मीटर दिया है, ये बिल्कुल गलत है। तो चौथा ऑप्शन जो है ये सुमेलित नहीं है। राशि के मापन और उसकी इकाई का कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो अभी हमने इसको देखा वजन घन मीटर। दाब मापने के लिए एसआई इकाई क्या है? तो दाब का एसआई इकाई आप सभी जानते हैं पास्कल होता है, यहाँ पर डी ऑप्शन सही है। आगे देखिए, एक नॉटिकल मील खाली स्थान के बराबर होता है। तो देखिए एक नॉटिकल मील जो है ध्यान रखना है ये बराबर होता है अठारह सौ बावन मीटर के बराबर। आगे देखिए, हर्ट्ज खाली स्थान की एसआई इकाई है। तो सिंपल क्वेश्चन है, हर्ट्ज जो है आवृत्ति की एसआई इकाई है। गतिशील श्यानता की एसआई इकाई क्या है? तो साथियों गतिशील श्यानता की एसआई इकाई की बात करें तो ये होता है न्यूटन सेकंड प्रति वर्ग मीटर। ध्वनि की तीव्रता को मापने वाली इकाई की पहचान करें।
तो यहाँ पर इसका सही जवाब है ध्वनि की तीव्रता को डेसिबल में मापा जाता है। रेडियोधर्मिता की एसआई इकाई क्या है? तो साथियों, रेडियोधर्मिता की एसआई इकाई बेकुरल होता है। लेंस की शक्ति की माप किसके द्वारा की जाती है? चलिए बत्तीस के लिए आंसर बताएंगे फटाफट से। तो साथियों, लेंस की शक्ति की माप जो है ये किया जाता है डायोप्टर के द्वारा। निम्न में से कौन चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की एसआई इकाई है? तो साथियों, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की एसआई इकाई टेस्ला होता है। यहाँ पे सी ऑप्शन सही है। निम्न में से किस राशि के एसआई मात्रक का नाम ब्लेज पास्कल के नाम पर रखा गया है? तो चौंतीस का सही जवाब हो जाएगा दाब। एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं? तो सिंपल क्वेश्चन है, एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं? तो याद रखिएगा सात सौ छियालीस वाट होते हैं। एक पाउंड में कितना औस होता है? तो साथियों, एक पाउंड में कितना औस होता है? तो इसका सही जवाब है सोलह औस होता है। संवेग की एसआई मात्रक क्या है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब हो जाएगा सैंतीस का ऑप्शन बी, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। ये संवेग का क्या है? एसआई मात्रक है। भौतिक राशि एसआई मात्रक का निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो अड़तीस का यहाँ पे देखिए सुमेलित पूछा गया है, तो शक्ति का यहाँ पे किलोग्राम दिया गया है, बिल्कुल गलत है। बी ऑप्शन भी गलत है। चलिए और ऑप्शन देखते हैं। यहाँ पे देखिए धारिता ओम दिया गया, ये भी गलत है। बल का न्यूटन दिया गया, ये बिल्कुल सही है। भौतिकी में हबल नियतांक क्या होता है? तो साथियों, भौतिकी में हबल नियतांक क्या होता है? तो इसका सही जवाब है माप की वह इकाई जो ब्रह्मांड के विस्तार की व्याख्या करती है। सी ऑप्शन सही है। किस तापमान पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस बराबर होते हैं? तो चालीस का सही जवाब है माइनस चालीस डिग्री तापमान पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस आपस में बराबर होते हैं। लंबाई की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली की इकाई क्या है? तो साथियों, लंबाई की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली की इकाई मीटर है। यहाँ पर पहला ऑप्शन सही है। लंबाई की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली की इकाई ये मीटर हो जाएगा। एक लेंस की शक्ति माइनस दो डायोप्टर है, तो यहाँ डी का अर्थ क्या है? तो डी का मतलब डायोप्टर होता है। टॉर खाली स्थान की इकाई है।
तो सिंपल क्वेश्चन है, टॉर जो है ये दाब की इकाई है। निम्नलिखित में से कौन सा थर्मोडायनेमिक तापमान की एसआई इकाई है? तो 44 का आंसर हो जाएगा केल्विन, याद रखिएगा। थर्मोडायनेमिक तापमान की एसआई क्या है? तो केल्विन है। दो पिंडों के तापमान में 30 डिग्री सेल्सियस का अंतर है तो डिग्री फ़ारेनहाइट में यह अंतर कितना होगा? यहाँ पे देखिए सेल्सियस में अंतर दिया गया है, आपको फ़ारेनहाइट में निकालना है। तो इसके लिए एक फार्मूला है, इसको पुट कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ। इस फार्मूला का यूज कीजिए, इसका आंसर आ जाएगा आपका। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उसी राशि को मापता है जिसे एसआई मात्रक पास्कल के द्वारा मापा जाता है? तो 46 का यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा टॉर, ध्यान रखना है। आगे देखिए, महो एक पदार्थ की खाली स्थान इकाई है। तो सिंपल क्वेश्चन है, महो जो है ये चालकत्व का क्या है? इकाई है। एक कैलोरी ऊष्मा ऊर्जा लगभग कितने जूल यांत्रिक ऊर्जा के बराबर होती है? तो याद कर लीजिए, एक कैलोरी ऊष्मा ऊर्जा जो होता है ये लगभग कितने ऊर्जा के बराबर, कितने जूल यांत्रिक ऊर्जा के बराबर? तो यहाँ पर 48 का सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन 4.2। 30 डिग्री सेल्सियस बराबर केल्विन में लगभग कितना होता है? तो देखिए अभी हमने आपको फॉर्मूला बताया था, सेल्सियस से अगर फ़ारेनहाइट में जाना है तो फॉर्मूला क्या था? सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ। ये सेल्सियस से फ़ारेनहाइट में जाने के लिए है, और सेल्सियस से अगर केल्विन में जाना है तो इसके लिए फॉर्मूला है सी बटे पाँच बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे पाँच। अब सी के स्थान पर आपको क्या रखना है? तो तीस रखना है, तो तीस बटे पाँच बराबर क्या हो जाएगा? के माइनस दो सौ तिहत्तर और बटे में पाँच। पाँच से पाँच कैंसिल हो गया, तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, के का मान निकालना है तो ये हो जाएगा के बराबर तीस प्लस दो सौ तिहत्तर, तो ये हो जाएगा तीन सौ तीन केल्विन। आगे देखिए, डायोप्टर को आप निम्न में से किसके साथ जोड़ेंगे? तो यहाँ पर पचास का आंसर क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा, तो डायोप्टर को जोड़ा जाता है ऑप्थल्मोलॉजी। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है, ऑप्थल्मोलॉजी। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है?
तो यहाँ पर इक्यावन का आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है ये ऊर्जा की इकाई है। निम्न में से किस में ये रिपीटेड है? एक मीटर में कितने माइक्रोमीटर होते हैं? तो दस लाख। वेबर प्रति सेकंड किसके बराबर है? तो यहाँ पर चौवन का सही जवाब है वोल्ट। किसी पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी एसआई इकाई है? तो पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए मोल होता है। आगे देखिए, कूलॉम प्रति सेकंड किसके समतुल्य है? तो छप्पन का सही जवाब है एम्पियर। कूलॉम प्रति सेकंड जो है एम्पियर के समतुल्य है। एसआई उपसर्गों के संदर्भ में दस पर पावर माइनस पंद्रह को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है फेमटो। विकल्पों में उल्लेखित इकाइयों में से कौन सा अन्य की तुलना में सबसे बड़ा है? तो इन चारों में से सबसे बड़ा हो जाएगा टेरा। प्रकाश के तरंगदैर्ध्य मापने की इकाई क्या है? तो सिंपल क्वेश्चन है, एंगस्ट्रम है। अत्यधिक उच्च तापमान मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो साठ का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, पायरोमीटर का इस्तेमाल होता है। फैदोमीटर से समुद्र की गहराई को मापा जाता है। मापन इकाई की सीजीएस प्रणाली की निम्नलिखित में से क्या परिभाषा है? तो सीजीएस प्रणाली में क्या होता है? तो ये होता है सेंटीमीटर, ग्राम, सेकेंड। चलिए आगे देखिए, समय की एसआई इकाई क्या है? तो इसका सही जवाब है समय का सेकंड होता है। सही कथन की पहचान करें। जूल शक्ति का मात्रक है, बिल्कुल गलत है। शक्ति का मात्रक वाट होता है। न्यूटन शक्ति का मात्रक है, ये भी गलत है क्योंकि न्यूटन बल का होता है। न्यूटन बल का मात्रक है, ये सही है। स्तंभों को मिलान कीजिए। स्तंभ ए में देखिए यहाँ पे विद्युत धारा, विभवांतर धारिता और प्रेरकत्व है और बी में मात्रक दिया हुआ है। तो विद्युत धारा का क्या होता है? एम्पियर, यानी एक का आपका चार हो जाएगा। तो देखिए एक ही ऑप्शन में एक का चार है, तो बाकी देख लेते हैं दो का तीन, विभवांतर का हो जाएगा आपका वोल्ट, धारिता का क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा फैराडे, प्रेरकत्व का हेनरी। तो सी ऑप्शन याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मौसम संबंधी उपकरण है जिसमें एक कीप के आकार का संग्राहक होता है जो एक मापने वाले ट्यूब से जुड़ा होता है और इसका उपयोग एक निश्चित समय में प्रति इकाई क्षेत्रफल में वर्षा के मापन के लिए किया जाता है? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, मानव वर्षा गेज। जिन बिंदुओं के बीच विभवांतर को मापा जाना होता है वोल्ट मीटर उन बिंदुओं से कैसे जुड़ा है? यानी कि वोल्ट मीटर को परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है ये बताना है।
एक विद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विद्युत संभावित अंतर को मापने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण कौन सा है? तो ये है वोल्ट मीटर। चलिए तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। सेशन पसंद आया हो तो सभी लोग सेशन को लाइक करते हुए और सेशन को शेयर करना ना भूलें।